हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ प्याज के त्रिकोणे पराठे। ये खाने में इतने स्वादिष्ट है कि आप इन्हें बार बार बनाएंगे और सब आपकी तारीफ़ किए बिना रह नहीं पाएंगे। सबसे पहले यहाँ पे हम एक बाउल गेहूं का आटा लेते हैं। इसे हम एक बड़े मिक्सिंग बाउल में निकाल लेते हैं। इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक और एक स्पून घी डाल देते हैं। घी से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इन सबको खूब अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेते हैं। अब हमें तैयार करना होता है इसका एक डो। तो इसमें अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक डो बनाकर तैयार करते हैं। हमें स्टफ़ पराठे के लिए डो बनाना है तो इसका डो जो है, गूंथा हुआ जो आटा होता है वो थोड़ा सॉफ्ट रखना होता है, नरम रखना होता है। तो यहाँ पे हमने एकदम अच्छे से परफेक्ट डो बना के तैयार कर लिया है। इसे ढककर साइड से सेट होने के लिए छोड़ देते हैं। तब तक स्टफिंग तैयार करते हैं। उसके लिए यहाँ हमने लच्छों में प्याज कट की है, ऐसे लंबे लंबे लच्छे। इसके सारे लच्छे हम हाथों से बिल्कुल अलग-अलग कर लेते हैं। एक एक पीस बिल्कुल अलग-अलग होना चाहिए। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। हर एक बाइट में जो प्याज का लच्छा आता है उससे बहुत अच्छा खाने में स्वाद आता है। सारे लच्छे अलग हो गए हैं। अब इसमें हम मसाले डालते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें डाल रहे हैं कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। उसके बाद इसमें मैं डाल देती हूँ धनिया पाउडर, सौंफ पाउडर। फिर हम इसमें डाल रहे हैं अमचूर पाउडर, गरम मसाला, और यहाँ पे हरी मिर्च डाल दी बारीक कट की हुई, धनिया पत्ती डाल दी मैंने। ये सारे मसाले डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करती हूँ। यहाँ प्लेट में मुझे थोड़ी प्रॉब्लम हो रही थी मिक्स करने में, तो यहाँ पे मैं एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ और बाउल में ट्रांसफ़र करके इन सबको खूब अच्छे से मैं मिक्स करती हूँ। सारी चीज़ें अच्छे से मुझे मिक्स करनी होती है बाउल में। देखिए सब चीज़ें मिक्स कर ली हैं। इस तरीके से हमारे ये बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो चुकी है स्टफिंग। इसमें हमने नमक पहले नहीं डाला था, एंड में डालती हूँ और नमक को मिक्स करती हूँ, क्योंकि नमक क्या है हमारी थोड़ी नमी छोड़ देता है, पानी छोड़ देता है, इसलिए हम नमक को एंड में डालते हैं ताकि हमारे स्टफ पराठे बनाने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। अब इतनी देर में हमारा आटा भी सेट हो गया है। आटे को थोड़ा मल लेती हूँ। फिर इसके बाद इसकी थोड़ी सी एक मोटी लोई लेती हूँ, मोटा पार्ट लेते हुए अच्छे से गोल गोल करती हूँ और सूखे आटे में डिप करती हूँ इसको। फिर इसको एक बेलन चकले के ऊपर रखते हुए इसको गोल गोल हमें बेलना होता है। अभी मैं इसको गोल गोल बेल लेती हूँ अच्छे से, जैसे नॉर्मल पराठे की तरह उसे बेल रही हूँ। इसके बाद इसे एक छुरी से, एक नाइफ से बीच से कट लगाती हूँ, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। फिर एक साइड यहाँ पे मैं थोड़ी प्याज जो हमने स्टफिंग बनाई है वो लगा देती हूँ अच्छे से, हल्का सा नमक डाल देती हूँ टेस्ट के लिए। और यहाँ पे थोड़ा सा मैंने आटा डाला है इसके ऊपर। आटा डालने से क्या होता है कि ये बिल्कुल एकदम क्रिस्पीनेस आती है इसमें। सूखा आटा यहाँ पे डालती हूँ क्रिस्पीनेस के लिए और इसे चारों तरफ से चिपका देती हूँ।
ऊपर से थोड़ा ग्रीस करती हूँ ऑयल, फिर इसे दूसरी परत पे जो है उस पर भी ग्रीस कर देती हूँ और इसमें सूखा आटा ही मैं डालती हूँ। इससे क्या होता है, अंदर हर एक परत इतनी क्रिस्पी बनती है कि खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो हर एक परत में हल्का हल्का आटा डाल देती हूँ, अच्छी तरह से इसे चिपका देती हूँ और इसको अब सूखे आटे में फिर से थोड़ा सा ग्रीस करते हुए इसको बेल लेती हूँ। त्रिकोणा शेप में इसको बेल कर तैयार कर लेती हूँ। परफेक्टली ये हमारा बेलकर तैयार हो चुका है। जैसे क्या होता है, अब हम एक तवा गैस पे रख देते हैं, इसे हम दोनों साइड से हल्का सा सेक लेते हैं, थोड़ा सा चत्तियाँ आने लग जाए इतनी। फिर ऑयल लगाते हुए इसे इसे पलट पलट के अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक हमें सेकना होता है क्रिस्पी पराठा। मीडियम सिम गैस पर सेकते हैं, इससे क्या है अंदर तक अच्छे से सेक कर आता है और क्रिस्पी बनकर तैयार होता है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। वीडियो को अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करना, शेयर करना ताकि वो अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स सब आपके ये इस रेसिपी को देख सकें और अपने घर पे ये टेस्टी टेस्टी प्याज का tricona parantha बना सकें। थोड़ा यूनिक स्टाइल में बना ये पराठा है, क्रिस्पी है और टेस्टी भी है, तो इसे अपने घर पे ज़रूर बनाना। साइड से भी इसको सेक लेते हैं हम, हर तरफ से, चारों तरफ से अच्छी तरीके से हमने ये पराठा जो है वो सेक लिया है। देख सकते हैं आप, एकदम परफेक्ट लेयर्स भी इसकी आ गई हैं, अलग-अलग होने लग गई हैं अपने आप ही। हमने जब भी चिपकाई थी इतनी अलग-अलग हो गई हैं हर एक लेयर। ये पराठा बिल्कुल अच्छे से सिक कर तैयार हो चुका है, तो इसको प्लेट में निकाल देती हूँ और मैं सर्व करूँगी। ये थी मेरी आज की रेसिपी, उम्मीद है सबको पसंद आई होगी। कमेंट्स में बताना कैसी लगी। मैं आप सबसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक आप इसको एंजॉय करें। Bye bye.